Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
हमारा जो एक बैरियर था हमारा कि हमारा पोर्टल 500 का है और 500 पे हम छू नहीं पाते, चार सौ पचानवे तक टच करके चले आए जनवरी में, पर आज 420वां दिन है और 420वें दिन में हमने 500 प्लस, यानी कि 500 जब इसकी लिमिट पार हो गई तो उसके बाद तो ये दिखाता ही नहीं, उसके बाद तो ये पैसे मांगता है। तो अब संघ सोचेगा कि अब इसकी लिमिट 1000 तक कराएं या ना कराएं, वो संघ का फैसला जब होगा। पर आज हमने इसके पैसे वसूल किए और अपना एक विश्वास बढ़ा लिया। संघ कभी व्यक्तिवाद में नहीं जाता, जाएगा भी नहीं। यहाँ व्यक्तियों की सिर्फ इतनी अहमियत है कि उनको संघ के लिए समर्पण करना है, जीवन देना है, संघ की सेवा करनी है और संघ से जो मिलेगा उनके बच्चों को मिलेगा, सबको मिलेगा, वो बराबर मिलेगा, मिलेगा जरूर, फ्री में सेवा नहीं है। संघ ने हमेशा रिटर्न में बहुत कुछ दिया है। जो लोग संघ में थोड़े समय के लिए भी आए और चले गए, ना समझी में, ना जानकारी में, जल्दबाजी में कुछ लेना, उनको भी संघ ने बड़े अच्छे अच्छे रिटर्न दिए हैं। पूरी उनके चेहरे पूरी दुनिया में पहुंचाए, उनकी ख्याति पहुंचाई है। वो जाए संघ को इससे कोई ऐतराज नहीं होता, क्योंकि जब व्यक्ति काम करेगा उसकी आवाज, उसका चेहरा, उसके हाव भाव, उसका व्यवहार, उसका चरित्र सब जाता है और जाना चाहिए। ये प्राकृतिक है, इसको संघ कभी नहीं रोकता, बल्कि बढ़ा चढ़ा के पेश करता है। संघ हमेशा बहाने ढूंढता है कि हम कैसे इकट्ठे हो जाएं और कब इकट्ठे हो जाएं। वो चाहे जन्म का हो, चाहे मरण का हो, चाहे वो कोई महापुरुष का जन्मदिन हो, चाहे वो कोई स्पेशल कोई दिन हो, और चाहे वो हमारे किसी संघी का पूरी नौकरी करने का, रिटायर होने का दिन हो, या उस संघी का पूरा जीवन आगे लगाने का दिन हो। संघ कभी भी व्यक्तिवाद में नहीं जाता। इसलिए यहाँ जितने भी संघी हैं वो इस बात को समझें कि ये जो कार्यक्रम है ये संघी रमेश नामदेव कटके के लिए नहीं है। कोई अगर ये कहे कि उनके व्यक्ति होने के या हम उनके नाम का या उनकी वजह से ये काम कर रहे हैं, नहीं कर रहे। हम मौका ढूंढते हैं, यानी संघ एक मौका ढूंढता है कि हम कैसे इकट्ठे हों। और कोई व्यक्ति अगर अपना जीवन देने के लिए तैयार है तो उसके साथ हम अपना मनोबल बढ़ाएं। उसका मनोबल नहीं बढ़ा रहे, उसका तो मनोबल पहले से ही बढ़ा हुआ है, जिसने अपना जीवन संघ को देने के लिए, समर्पण करने के लिए, समर्पण करने के लिए कह दिया, उसका क्या मनोबल बढ़ाएंगे? उसके बहाने हम अपना मनोबल बाकी जो लोग हैं जिनके समर्पण आधे अधूरे हैं या अभी संशय में हैं, उनका मनोबल बढ़ाने के लिए हम इकट्ठे होते हैं। तो नाम तो कोई ना कोई जाएगा। हो सकता है कल को आपको कोई जो विरोधी लोग हैं, जो खासतौर से संघ के विरोध में है, और संघ के विरोध में संगठन है, व्यक्तियों की तो औकात नहीं कि वो संघ का विरोध कर सकें। ये संगठन जिनके हमने चंदे बंद करने के लिए, जिनके जाति का अभ्यास बंद करने के लिए, जिनके छोटे छोटे ग्रुप और जिनके पद प्रतिष्ठा मंच माला और जिनके पंजीकरण, ये सब बंद करने के लिए जो हम पूरी मेहनत कर रहे हैं, और हम कोई विरोध में बंद नहीं कर रहे, हम इसलिए बंद कर रहे हैं कि ताकि वो इकट्ठे हो जाए, उनके भले के लिए कर रहे हैं। तो वो आपसे कह सकते हैं कि अरे आपने तो व्यक्ति का वहां पर रिटायरमेंट बड़े धूमधाम से मनाया। हमने व्यक्ति का नहीं मनाया, हम व्यक्ति का नहीं मनाते। अगर रमेश नामदेव कटके संगी नहीं होते, संघ के लिए जीवन अर्पण नहीं करते, वो कितने बड़े अफसर हों, कुछ भी हो, कौन जानता है यहाँ, कौन पूछता, कौन उनके यहाँ लेके 500 आदमी आज यहाँ इकट्ठे हुए हैं, 500 ज्यादा तो क्यों होते? हर व्यक्ति संघ के लिए आता है, हर व्यक्ति संघ के लिए काम करता है। हमको बहाने चाहिए और हमको रोज बहाने चाहिए। अगर रोज एक व्यक्ति संघ के लिए समर्पण करेगा तो फिर 500 इकट्ठे होंगे, और अगर दो व्यक्ति संघ के लिए समर्पण करेंगे तो हम हजार भी इकट्ठे होंगे। हम अपने संघियों के लिए पूरी ताकत लगाएंगे। वो हमारा परिवार होता है, वो संघ हमारे संघी हमारे परिवार का हिस्सा होते हैं, वो व्यक्ति नहीं होते। वो अगर व्यक्तिवाद में जाएंगे तो संघ उनको छोड़ देगा। बहुत सारे लोग जो व्यक्तिवाद में चले गए उनके कहीं नाम भी नहीं पता, बहुत बड़े बड़े लोग हो सकते हैं वो, पर आए और धूल की तरह हवा की तरह चले गए, उनको नहीं यहाँ दिखाई देते कि वो कहाँ है कहाँ नहीं। इसलिए अपने मन में ये बात अच्छी तरह के रखें। और रमेश नामदेव कटके जी को, सर को, क्योंकि हम सबको सर करके बोलते हैं, उनको इस बात की बधाई जरूर सब लोगों ने दी है और खूब मन से दें कि वो संघ के लिए यानी कि हम सबके लिए अपना जीवन दे रहे हैं। और जब कोई देता है तो उसका हमें सम्मान करना चाहिए, स्वागत करना चाहिए। वो हमारी पुरानी परंपरा है। यहाँ जो हम काम कर रहे हैं, क्योंकि कुछ नए लोग भी आ जाए हैं, काफी लोग हैं, हम जो काम कर रहे हैं हमारा एक विचार और एक एजेंडा है, और वो है संघवाद, यानी कि हमको संघ में इकट्ठे होना है, जुड़ना है और जोड़ना है। ये एक लाइन के और दो जो शब्द हैं, जुड़ना है जोड़ना है, ये अच्छे अच्छों को समझ में नहीं आते, और जिनको हम ये समझते हैं कि इनको कभी समझ में नहीं आएंगे, उनको एक बार में समझ में आ जाते हैं। समझ समझ का फेर है, क्योंकि अगर आप बुद्ध के समझाने का तरीका देखेंगे तो बुद्ध ने जीवन में बहुत तरह के लोगों को समझाया, और जिसका समझने का तरीका, जिसकी समझने की पावर, जिस, जिसकी समझने की शक्ति जितनी थी उसको उतना ही समझाया, और जैसे समझ सकता था वैसे समझाया। पर कुछ लोग ऐसे भी थे जो समझे ही नहीं, तो छोड़ दिए बुद्ध ने, जिद नहीं की, क्योंकि जो समझेगा नहीं उसमें समय लगाने का फायदा नहीं। और कुछ ऐसे भी थे जो समझकर विरोधी हो गए।
और जो विरोधी हो गए उनका भी बुद्ध ने इलाज बताया, क्योंकि जो समझ के विरोधी होता है वो ज्यादा नुकसान करता है और उससे ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है। इसलिए पुराने संघ में और डॉक्टर Ambedkar के समय भी और अब भी वो क्रियाएं वही होती रहेंगी, क्योंकि मनुष्य हैं हम तो, और हमारा जो मन और मस्तिष्क है वो वैसा का वैसा ही है, वही चाले चलता है, वही काम करता है, वही व्यवहार है। दो तरह का व्यवहार हमारे यहाँ होता है, या तो निगेटिव होगा या पॉजिटिव होगा, या कभी कभार मोह मूर्ता का होगा, कभी निगेटिव कभी पॉजिटिव। तो पुराने संघ के नियम, बहुत पहले नियम और जो बुद्ध के नियम है उसमें इन छोटी छोटी बातों का सबका एक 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 करके बताया हुआ है, इनको कैसे करें। अभी वो छोटी छोटी बातें हमें समझ लेनी चाहिए, क्योंकि जब हम यहाँ संघ का काम कर रहे हैं और संघ की बात करते हैं तो संघ है क्या? कोई पूछे क्या संघ है, तो जो मूड मगज है, जिसमें अकल कम है, जिसमें बुद्धि कम है, वो कहता है ये जो आठ दस बीस पचास लोग जो बोलते हैं और जो संघ के बारे में बताते हैं वो संघ है। वो व्यक्तियों को संघ मान लेता है। उनकी बुद्धि पे हमको तरस खाना चाहिए और उनको छोड़ देना चाहिए, क्योंकि वो व्यक्तिवादी लोग हैं, इसलिए उनको व्यक्ति ही दिखाई देगा। जो व्यक्ति यहाँ काम करेंगे उनको व्यक्ति, उनको संघ नहीं दिखाई देता। ये ठीक ऐसे है जैसे कौवा जो होता है, पूरी चारों तरफ अगर फल बिखरे हों तो उनको फल नहीं दिखाई देते, कौवे को हमेशा गू दिखाई देता है, मल दिखाई देता है, उसकी नजर ही वहीं जाती है। इसलिए जो व्यक्तिवादी होगा उसको यहाँ बोलता हुआ व्यक्ति दिखाई देगा। जैसे अभी रमेश नामदेव कटके सर बोले तो वो व्यक्ति दिखाई देंगे। वो जो संघ के लिए जीवन दे रहे हैं और वो जीवन देके मर जाएंगे और चले जाएंगे, वो नहीं दिखाई देगा, वो संघ नहीं दिखाई देता। यहाँ जो पांच सौ लोग बैठे हुए हैं और संघ के लिए आए हुए हैं वो नहीं दिखाई देता। वो दिखाई देता है जो यहाँ पर एक हमारी बहन जी ने बोला कि अरे ये बोली है, तो ये व्यक्तिवाद में आ गई। वो व्यक्तिवाद में बहन जी आ गई, बहन जी ने क्या बोला है वो नहीं दिखाई देता। इस छोटी छोटी बातों का जो तरीका है, कैसे इसको हम समझें, कैसे जानें और कैसे काउंटर करें, उसको समझ लेना चाहिए। क्योंकि कोई पूछे आपसे जब संघ क्या है तो आप संघ को किसी भी हालत में व्यक्ति में नहीं बता सकते। संघ तो व्यक्तियों का समूह होता है और उससे भी बड़ा जो होता है नियमों का बंडल होता है। यानी कि अगर नियमों का बंडल है, बहुत सारे नियम हैं और उन पे चलते हैं कुछ लोग तो, तो संघ है, और बहुत सारे लोग इकट्ठे हैं और नियमों पे नहीं चलते हैं तो संघ नहीं है। ये ठीक ऐसे है जैसे भारतीय सेना है या किसी देश की सेना है या अमेरिका है, जब तक वो सेना के नियम मानती रहेगी तो सेना है, और सेना के नियम नहीं मानेगी तो सेना नहीं है। से, सेना का नियम है कि यहां से राइट में सबको जाना है, ये तो सारे अगर राइट में जाएंगे तो, तो सेना है, पर कुछ लेफ्ट चले गए, कुछ दाएं चले गए, बाएं चले गए, ऊपर चले गए, नीचे चले गए, चारों दिशाओं में चले गए, फिर काय की सेना है। इसलिए यहाँ जो नियम है वो नियम हमारे सेना के नियम हैं।
वो अगर हम मानते हैं तो तो हम सेना हैं, तो तो डिसिप्लिन है, तो तो संघ है, और अगर नहीं मानते हैं तो फिर हम बेकार हैं, हमारा कोई इस्तेमाल नहीं है, हम मारे जाएंगे, हम खत्म हो जाएंगे। इसलिए सेना में जब भर्ती करते हैं आदमी को तो उसको कहते हैं, अरे भाई सुन, ये सेना के नियम है, सेना में command is command, order is order, जो कह दिया वो करना पड़ेगा, उसमें ना इफ है ना बट है, और इसमें जीवन का समर्पण है, इसमें पूरा जीवन है और जान जा सकती है इसके अंदर, और मिलेगी सिर्फ रोटी खाने को तनख्वाह, और देश के लिए मरना है और देश के लिए मिटना है, और कुछ सोचना नहीं है, कुछ विचारना नहीं है, पूरा काम करना है। अगर ये कंडीशन तुझे मंजूर है तो सेना में आजा, ट्रेनिंग ले ले और भर्ती कर ले, और अगर ये कंडीशन मंजूर नहीं है तो तू फ्री है, जा सकता है। वैसे ही बुद्ध ने जो भिक्खु संघ बनाए, जो भिक्खुनी संघ बनाए, उनके नियम बनाए, इस नियम में आता है तो आ जा, नहीं, जरूरी नहीं है कि तू भिक्खु बनेगा या भिक्खुनी बनेगी, जाओ अपना मौज करो। ऐसा ही एक कोर्ट मार्शल दुनिया का सबसे पहले हुआ। एक बहुत बड़े आदमी का लड़का जिसके इतने बड़े-बड़े खेत थे कि जब धान बोते थे तो हजार हल चला करते थे, इतने खेत, इतना बड़ा जमींदार, और जिसका राजा दोस्त, और उसका लड़का सेना में शामिल हो गया। और सेना में शामिल होने के लिए जो उसके तरीके थे, कायदे थे, वो उसने माने। और तभी वहां युद्ध की बात चली कि युद्ध होना है, और उस लड़के ने युद्ध के लिए मना कर दिया, तो उसने सेना का नियम तोड़ दिया। जब युद्ध का होना है तो बिल्कुल युद्ध में जाना है, तो उसका कोर्ट मार्शल हुआ, और कोर्ट मार्शल में दुनिया का पहला कोर्ट मार्शल उस सेना का, और उनको तीन सजाएं दी, तीनों में से चुन लो भाई, या तो अपनी सारी संपत्ति दे दो, या मृत्युदंड प्राप्त करो, और या फिर इस पूरे देश से छोड़ के जाओ। उस जिस व्यक्ति का कोर्ट मार्शल हुआ उसका नाम सिद्धार्थ है, सिद्धार्थ गौतम, जो बाद में बुद्ध बना। और जो सेना थी जिसमें भर्ती हुआ उसको जो समण संघ है, जो शाक्य संघ है, जो समणों का संघ है, संघ बोला करते हैं, उस सेना का नाम था। और जो नियम थे सेना के उसी के हिसाब से भर्ती किया गया। तो बताया गया पहले सिद्धार्थ गौतम को कि ये नियम है, स्वीकार है तो आजा, स्वीकार नहीं तो जा, भर्ती होना कोई जरूरी नहीं है। वैसे ही यहां जिसको आना है, गोल्डन रूल पढ़ ले, गोल्डन रूल को अच्छी तरह समझ ले, पूछ ले, और सारे नियमों को देखे, और फिर ये देखे कि संघ के प्रति समर्पण है या नहीं है। पहले अपने मन को टटोल ले, अपने दिल को टटोल ले, क्योंकि ये सेना है, यहाँ तनख्वाह नहीं मिलेगी पर नियम पूरे चलेंगे। यहाँ कोर्ट मार्शल भी होगा, यहाँ कड़े नियम है, यहाँ बहुत ज्यादा कठोरता भी हो सकती है, पर यहाँ बहुत ज्यादा प्यार भी है और यहाँ बहुत ज्यादा सुरक्षा भी है।
जब हम यहाँ ये कहते हैं कि तू निकम्मा है तो 500 आदमियों में से दो आदमी पकड़ते हैं निकम्मा शब्द को, चार सौ अट्ठानवे नहीं पकड़ते, क्योंकि वो निकम्मे नहीं है। जो निकम्मा नहीं होगा, घर के अंदर माँ ये कहती है, अरे तू बड़ा नालायक है। तो जो नालायक होता है वही बोलता है, बाकी हँसते हैं, कहते हैं हाँ ये सच में नालायक है, जितने घर के लोग हैं। जिसको मास्टर जी पिटाई करते हैं तो एक ही आदमी की पिटाई होती है, बाकी हँसते हैं, क्योंकि बाकी अपना काम होमवर्क पूरा कर करके लेके आए हैं। इसलिए जब हम कठोर शब्द बोलते हैं तो उसको सब नहीं पकड़ते, किसी पर असर नहीं पड़ता। अगर कहीं बहुत सारे लोग बैठे हैं और उनमें एक चोर है और ये कहें जी इनमें जो चोर है उसको कोड़े लगेंगे तो चोर को ही परेशानी होगी, जिसने चोरी नहीं किया उसे क्या परेशानी होती है? तो संघ के बारे में जब पूछेगा हमसे कोई तो हम कहेंगे कि संघ जो है वो विचारों का एक समूह है, विचारों का बंडल है और इसमें विचार सबसे पहले आते हैं। तो विचार सबसे पहले होता है और फिर दूसरे नंबर पे होता है विचारों को पहुंचाना, क्योंकि किसी का कोई विचार है और उसको आप आगे नहीं पहुँचा पाए तो उस विचार का क्या अचार डालना है। बहुत सारे लोगों के अपने विचार हो सकते हैं, पर अगर उस विचार को किसी भी हालत में, किसी भी रूप में, सही रूप में आगे तक नहीं पहुँचा पाए, लोगों तक, समूह तक नहीं पहुँचा पाए, तो उस विचार की कोई अहमियत नहीं है। कोई होगा बहुत बुद्धिमान, कोई होगा बहुत जानकार, पर अगर जानकारी अपना विचार नहीं पहुँचा सकता सही रूप में आगे तो बेकार है। और तीसरे नंबर पे कि अगर विचार की निरंतरता और विचार की पुनरावृत्ति नहीं की तो विचार का फ़ायदा नहीं है। और विचार को पहुँचाने वाले का अगर चित्त ठीक नहीं है तो विचार को कोई लेगा नहीं, क्योंकि ये कहेगा कि अरे इस विचार का जब इसी को फ़ायदा नहीं है, यही चरित्रहीन है, तो इसका विचार भी बेकार है। इसलिए विचारक को चरित्रवान भी होना है, तब उसका विचार आगे जाएगा। और विचार के लिए जो काम किया जाता है, जो क्रियान्वयन किया जाता है, अगर वो फिक्स कर दिया तो वो रुके हुए पानी तरह सड़ जाएगा। इसलिए समय के हिसाब से, समूह के हिसाब से, जगह के हिसाब से, वातावरण के हिसाब से, क्योंकि जीतना है तो उस विचार के क्रिया में मॉडिफिकेशन होते होते रहना चाहिए, संस्कारित होते रहना चाहिए। आप लकीर के फकीर नहीं हो सकते। अगर लकीर के फकीर होंगे तो आप भक्त हो जाएँगे, तो आप मारे जाएँगे। उस विचार पर विश्वास होना चाहिए। अगर आपका विचार पर विश्वास नहीं है तो आगे आप किसी को ट्रांसफ़र ही नहीं कर पाएँगे। इसलिए विचार पर विश्वास होना चाहिए। और खाली विश्वास से काम नहीं चलता। अगर आपने उस आइडिया पे, उस विचार पे, उस बात पर अगर आपने कार्य नहीं किया तो विचार बढ़ेगा नहीं, आएगा नहीं, डेवलप नहीं होगा, उसका विकास नहीं होगा, वो दो चार, दो से चार, चार से आठ, आठ से दस नहीं हो सकता। इसलिए विचार को लेके नहीं बैठ सकते, उस पर कार्य करना पड़ेगा। और खाली कार्य से बात नहीं बनती, उस विचार के कार्य का आपको सुपरविजन करना पड़ेगा, निरीक्षण करना पड़ेगा। जैसे ये जो टास्क है, ये जो हमारी नेटवर्किंग की जो टीम है, जिसके हमारे अभी यहाँ उपट्ठाक आए थे प्रकाश जी, उन्होंने उनको ये जो काम हाउस ने जब कहा था कि भाई 500 उस दिन आने हैं, तो हमारी जिद ये नहीं है, संघ की ये जिद नहीं है कि हमें कटके जी के स्वागत में 500 लोग इकट्ठे करने हैं। हम स्वागत नहीं करते किसी का भी।
पर इस बहाने हम अपने आप को चेक कर रहे हैं कि हमारी जो सेना है, हमारे जो सैन्य हैं, हमारे जो सैनिक हैं, हमारे जो संगी हैं, हमारे जो भाई हैं, हमारा जो समूह है, क्या वो इस लायक हो चुका है कि अगर 500 की आवाज़ लगाई जाए तो 500 हो जाए? हम चेक कर रहे हैं अपने आप को, क्योंकि जो शांति में चेक करते रहते हैं, जब मौसम बढ़िया होता है चेक करते रहते हैं, तो इमरजेंसी में वो इकट्ठे हो सकते हैं। अगर कभी इमरजेंसी पड़े तो 500 लोग इकट्ठे हो सकते हैं। इसलिए सेनाएँ अभ्यास करती हैं, इसलिए सेना चारों तरफ़ जानती हैं। तो ये जो जोड़ने का काम है हमारा, जिसमें विचार होना चाहिए, विचार का सही रूप से पहुंचाना होना चाहिए, विचार पहुँचाने वाले का जो चरित्र है विचारक का वो अच्छा होना चाहिए, विचार की निरंतरता और विचार की रेगुलरिटी या उसकी आवृत्ति या उसका फ्रिक्वेंसी होनी चाहिए, या विचार के जो क्रियान्वयन का मॉडिफिकेशन लगातार होते रहना चाहिए, विचार पर विश्वास होना चाहिए, विचार पर कार्य होना चाहिए और कार्य का निरीक्षण होना चाहिए। तो जो छोटे छोटे जो इसको तोड़ते हैं, जो घात लगाते हैं, वो इन्हीं बातों में घात लगाते हैं जो ये बात है। क्योंकि सबसे पहले वो विचार को मानते नहीं। जो लोग विरोध में जाएँगे वो जानेंगे कि विचार अच्छा है, पर वो विचार का विरोध करेंगे, अमान्य करेंगे। बहुत सारे तरीके हैं। क्या कहेंगे? कहेंगे कि ये जो विचार है हमारे पुराने विचार से नहीं मिलता, पुराना विचार हमारा ठीक नहीं, ठीक है, ये ठीक नहीं है। या विचार में कहेंगे कि विचार में ये चीज नहीं है, कोई ना कोई उसमें मिक्स कर देंगे, अपना विचार मिला देंगे, किसी दुश्मन का विचार मिला देंगे। विचार को किसी भी हालत में मान्य दे, मान्यता देने के लिए तैयार ही नहीं और देंगे तो शर्त लगा देंगे कि मेरा विचार होना चाहिए, मिक्स कर देंगे, विचार पे नाम आपका रहेगा पर अंदर उसको भर देंगे आपका, तो विचार आपका ओरिजिनल शेप में जाएगा नहीं और आपको पता नहीं चलेगा। आपने सोचा कि मैंने इसको विचार दिया है, उसने अपना मिक्स करके लपेट के आगे पेश कर दिया। अगर विचार ही दूषित हो गया, विचार ही मिक्स हो गया, तो सारा का सारा सिस्टम कोलैप्स हो जाएगा, फिर तो कुछ बचेगा नहीं, क्योंकि सब कुछ तो विचार बेस है, बाकी बात तो बाद में है। इसलिए विचार की शुद्धता की गारंटी 100% होनी चाहिए और इसको प्रोटेक्ट करना चाहिए। कोई भी व्यक्ति अगर समण संघ के विचार में जरा भी अपना विचार मिलाता है या किसी और का मिलाता है, वो हमारे काम का नहीं है। संघ जब भी खराब हुआ है, इसलिए खराब हुआ है क्योंकि बुद्ध ने जो संघ बनाया और बुद्ध से जो पहले संघ था, जो नियम बनाए, उसमें अपने विचार शामिल कर दिए लोगों ने, मिक्सिंग कर दी उसके अंदर, उस टेक्निक में मिक्सिंग कर दी, उसमें अपना नाम लगा दिया, अपना छाप लगा दिया, उसका उसका ट्रेडिशन अपना बना दिया और नाम वही रखा कि बुद्ध का विचार है, बुद्ध की विचारधारा है, महापुरुषों की विचारधारा है, और रिजल्ट आने नहीं, क्योंकि रिजल्ट तो किसी भी हालत में जब तक आएँगे नहीं। अगर आप दवाई अशुद्ध खाओगे तो शुद्ध फायदा कहाँ से होगा? शुद्ध फायदा तो तभी होगा जब शुद्ध दवाई खाओगे, और दवाई की जो क्वांटिटी है बिल्कुल ठीक होनी चाहिए। इसलिए ऐसे लोग कान में मंत्र मार जाते हैं। मंत्र का मतलब है गुप्त सलाह दे जाएंगे, सुझाव दे जाएंगे, कुछ लालच मिला जाएंगे उसके अंदर, कुछ करप्शन मिला जाएंगे उसके अंदर, कुछ उसके अंदर व्यभिचार मिला जाएंगे, कुछ उसके अंदर जो panchseela के विरुद्ध बातें हैं वो मिला, वो मिला, मिला देंगे। कुछ ना कुछ ऐसी चीज उसमें मिला के आपको पेश करेंगे जिसमें कि वो चीज खराब हो जाएगी। और नहीं तो कहेंगे कि ये दस के दस नियम छोड़ो, आपने तीन मान लिए तो भी बहुत हैं, दो मान लिए तो भी बहुत हैं, अरे एक नियम तो मानते हो, ये भी, ये भी बहुत हैं। ऐसा नहीं होता। panchseela के अंदर पांचों नियम मानने की पूरी तरह से बताया गया है कि एक भी नियम नहीं छोड़ सकते, वो मॉरलिटी पे आधारित है। मगर यहाँ हम जान बचाने के लिए संघ के नियम हैं तो संघ के दस के दस नियम मानने हैं। आप अपनी मर्जी से ये नहीं कह सकते अरे इसमें संघ राजनीति में कभी नहीं जाएगा तो ये नियम छोड़ सकते हैं, कोई बात नहीं। संघ राजनीति में जाने से रोकता नहीं है, पर संघ नहीं जाएगा। इसलिए अगर मान लो कहीं आपने ये पेश कर दिया, अरे कोई बात नहीं राजनीति में जाना तो चले जाना, कौन सा कौन मने करेगा, बड़े दुखद परिणाम आने वाले हैं। क्योंकि जब आप ये कह दोगे कि संघ राजनीति में जा सकता है या आपने किसी को ऐसा सिखा दिया या अपनी तरफ से मिक्स कर दिया, तो वो कहेगा अरे ये भी राजनीतिक पार्टी है, ये भी राजनीतिक पार्टी पहले ही बन गई, देखो ये कह रहा है। तो वो जो आगे प्रचार चलेगा वो प्रचार और बदल जाएगा, क्योंकि कम्युनिकेशन गैप जब होता है तो तिल का ताड़ बन जाता है। फिर वो राजनीतिक पार्टी जो तीसरे को कहेगा वो कहेगा एक नई राजनीतिक पार्टी आई है जो संघ के नाम की है, और चौथे को कहेगा कि वो राजनीतिक पार्टी वाले वोट आप किस किस को मना करोगे। एक बात अगर आपने बदल दी अपनी तरफ से, विचार मिक्स कर दिया या हल्का पड़ गया या आपने हल्का करके बोला, तो आप उसको संभालते संभालते पागल हो जाओगे, आप संभाल नहीं सकते। इसलिए कोई भी व्यक्ति अगर गोल्डन रूल के ऊपर ये कहता है कि ये चीज ऐसे नहीं है, तो उसको कहना नहीं ये ऐसा ही है, ये हमारे पास है, और अगर कोई इसमें कमी दिखाई देती है तो हम हाउस में ठीक कर लेंगे, पर इसी पे स्टिक रहना है, क्योंकि ये सर्टिफाइड है, हाउस से पास है, तेरह महीने की हमारी मेहनत है और तेरह महीने से निचोड़ के हम ये चीज निकाल के लाए कि ये चीजें हमें कष्ट पहुंचा रही हैं आज के समय में। और कोई और चीज आएगी तो इसमें नियम खुला हुआ है कि संघ आदेश सबसे ऊपर है, तो संघ जो आदेश करेगा वो मान लेंगे। संघ का आदेश का जो सातवां नियम है इसमें साफ-साफ कहता है कोई इमरजेंसी आएगी तो हमारा जो संघ का आदेश होगा वो सबसे ऊपर रहेगा, हमें कोई दिक्कत नहीं है। इसलिए ये बंद नियम नहीं है। विचार को अगर आपने शुद्ध रखा तो दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ जितने भी लोग अभी तक आए और जिन्होंने भी यहाँ गड़बड़ करने की कोशिश की है, उनको साफ-साफ कहा कि भाई ये संघ है, इसमें सब कुछ देना है, इसमें मिलने की कोई गारंटी नहीं है। जब आएगा तो सबको मिलेगा, पर इंस्टेंट यानी अभी तो कुछ नहीं है इसके अंदर। जब कभी संघ ऐसा होगा कि संघ के नाम पे कुछ मिल जाए, कहीं कुछ होना शुरू हो जाए तो बहुत कुछ आएगा, पर यहाँ आपको देना ही देना है। तो आप ये बात फिक्स कर लें कि आप यहाँ देने के आए हैं और यहाँ लेने के आए हैं। अगर आपको देने और लेने के नियम का सही तरह से पता नहीं है तो जान लें, पर यहाँ आधे अधूरे मन से या ये सोच के कि अरे ये तो ऐसे ही बक रहे हैं, ये तो ऐसे ही काम कर रहे हैं, तो आपको भी कष्ट होगा और हमें भी कष्ट होगा। जो लोग परेशान हुए हैं या जो परेशान होके इधर उधर भाग रहे हैं, उनसे दो सवाल हमने बार बार पूछे।
लेने के आए थे यहाँ जो परेशान हो गए और देने के आए थे यहाँ जो परेशान हो गए। पर लोग इतने हैं कि सीधी सी बात, छोटी सी बात समझ में नहीं आती, इस सवाल का जवाब देने में आफत आती है उनको। दिल में कुछ और है और जवान पे कुछ और है और चेहरे पे कुछ और है। भाई अगर आप यहाँ सेवा करने आए हो, संघ को सब कुछ देने आए हो, तो आपको परेशानी क्या हो रही है? मुझे तो समझ में आता नहीं। यहाँ 500 लोग आ गए तो भी ठीक है, 300 आ गए तो भी ठीक है, 200 आ गए तो भी ठीक है, हमें तो अपनी बात बतानी है। पर हम हजार को ही बताएंगे तो हमारे मन में लालच आ गया ना कि भाई हजार आदमी आएंगे तो क्या हम यह प्रशंसा के लिए बात बता रहे हैं, क्या अपना चेहरा चमकाने के लिए बता रहे हैं? हमको अपनी बात बतानी है, हमको संघ के नियम बताने हैं, हमको संघ का विचार बताना है। दो आदमी मिल जाए तो भी ठीक है, दो हजार मिल जाए तो भी ठीक है, दस हजार मिल जाए तो भी ठीक है, ना मिले तो भी ठीक है, हम तो काम करना है तो वीडियो बना देंगे, ऑडियो बना देंगे, लिख देंगे। पर अगर हम ये जिद कर लें कि यहाँ इतने ही आदमी होने चाहिए, तो फिर हम संघ का काम नहीं कर रहे, फिर तो कुछ और कर रहे हैं। तो ये प्रश्न सबसे पूछना चाहिए और सबसे पहले अपने आप से पूछना चाहिए हर एक संघी को, संघ में काम करने से पहले कि मैं यहाँ लेने के आया था और यहाँ दे के क्या जा रहा हूं। अगर ये दो सब दो सवालों के जवाब उसको इस बात में मिल जाते हैं कि मैं यहाँ सब कुछ देने आया हूं और यहाँ से कुछ लेने नहीं आया हूं, तो उसमें संघी बनने के पूरे गुण हैं, फिर उसे कोई नहीं हरा सकता। और अगर वो ये सोचता है कि यहाँ मैं इनको ऐसा ही बोल दूंगा या ये पूछेंगे तो ऐसे जवाब दे दूंगा, और मन में ये है कि यहाँ से कुछ आदमियों को अपनी तरफ ले जाऊं, मेरा अपना विचार यहाँ चल जाए, मेरा विचार यहाँ लग जाए, या मेरे विचार की संतुष्टि मुझे मिल जाए, या मेरी बात की संतुष्टि मिल जाए, या मेरा भाषण हो जाए, या मेरा कुछ ऐसा हो जाए, तो परेशानी रहेगा। और तब ज्यादा परेशान होगा जब मन में कुछ और हो और यहाँ लिखा कुछ और होता है, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है कि आपने देना ही देना है, और वो तो भाई मन में लेने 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 के लिए सोच रहा है। तो ये छोटी छोटी बातें परेशान करती हैं, इससे चीजें खराब होती हैं। खराब इसलिए होती हैं कि वो संघ का भी समय खराब करता है और अपना भी करता है। यहाँ बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहां व्यक्ति थोड़ा सा मेहनत करेगा उसे कोई ना कोई पद मिल जाएगा, <clears throat> तो ले ले जाके पद, कौन रोक रोकता है? संघ तो रोकता नहीं, संघ कभी किसी को नहीं रोकता, पहले भी संघ ने नहीं रोका है और अभी भी नहीं, नहीं रोकता। पर यहाँ आता है तो शुद्ध मन से आएगा, शुद्ध मन से आएगा तो दिक्कत नहीं होगी। फिर ये आता है कि भाई अगर आपने विचार को शुद्ध रूप से सही रूप से पहुंचा भी दिया तो आपको चरित्रवान होना पड़ेगा। ये चरित्रवान होने का जो काम है ये सबसे आसान काम है। सबसे आसान काम इसलिए है क्योंकि संघ में जो चरित्र है आपका वही चरित्र अगर आप सामने पेश करोगे तो सामने वाला आपकी बात को सही मान के, ईमानदारी से मान के ठीक करके काम करेगा। आपके अंदर कोई बुराई भी है तो वो ये मानेगा कि ये आदमी सच्चा है, ये इसकी आदत में आ चुकी है बुराई, कोई बात नहीं, पर ये जो कह रहा है सच्चा, आपके चेहरे पे सच्चाई दिखाई देगी। पर आप बनावटी कहोगे, आप झूठा कहोगे, आप बना के बात करोगे, आप मैनिपुलेट करोगे, आप बिगाड़ोगे, वो पकड़ में आ जाती है, तो सामने वाला आपकी बात नहीं मानेगा।
आपकी बात नहीं मानेगा, आपका विचार नहीं मानेगा, आपका विचार नहीं मानेगा तो आपकी चैन रुक जाएगी। तो आगे आपके जो संगी हैं वो बढ़ेंगे नहीं, और जब संगी आगे बढ़ेंगे नहीं तो कामयाबी मिलेगी नहीं। ये छोटी छोटी बातें हैं। लगातार लगातार आप रिपीट नहीं करोगे तो बात नहीं बनेगी, क्योंकि आदमी की मेमोरी बहुत शॉर्ट होती है, बहुत जल्दी वो भूल जाता है। इसलिए रिपीटिशन लगातार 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 करते रहिए। तो इसमें जो क्रियान, विचार के क्रियान्वयन का, यानी विचार का कमीशन करने का, विचार को एग्जीक्यूट करने का जो तरीका है, उसमें जो मॉडिफिकेशन करने हैं, यहाँ हम मात खा रहे हैं। मात किस लिए खा रहे हैं? <clears throat> कोई व्यक्ति है जिसको ये विचार आ रखा है बहुत पहले से कि बाबा साहब ने हमें कहा कि हमें प्रबुद्ध भारत बनाना है, और वो पूरी जिंदगी प्रबुद्ध भारत बनाने में लगा हुआ है। कोई नहीं कह सकता कि भारत को प्रबुद्ध नहीं बनाना है, क्योंकि भारत तो पहले से प्रबुद्ध रहा है, बुद्ध के समय प्रबुद्ध रहा है, बुद्ध से पहले भी प्रबुद्ध रहा है। बाबा साहब ने बुद्ध भारत के लिए नहीं कहा, प्रबुद्ध के लिए कहा है, इंटेलेक्चुअल इंडिया के लिए कहा है। इंटेलेक्चुअल इंडिया का मतलब buddhist इंडिया आप कह सकते हैं, क्योंकि जो buddhist लोग होते हैं वो इंटेलेक्चुअल होते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। पर धम्म के नाम से, धर्म के नाम से, बुद्ध के नाम से तो बहुत सारे लोग कहते हैं जी कि हमको buddhist भारत बनाना है, तो वो लोगों को बुद्ध बनाने के लिए बिना आचार के, बिना व्यवहार के उनको बुद्ध की छाप लगाने में लगे पड़े हैं। बस स्टाम्प लगा रहे हैं कि बुद्ध जैसे बाकी मजहब हैं, बाकी रिलीजन है, ऐसे ही इसका एक रिलीजन बना के और कह रहे हैं कि अब हम इतने buddhist बनाएंगे, इतने बनाएंगे। हमें कोई उससे ऐतराज नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, बनाने चाहिए, बाबा साहब का आदेश है, आज बनाओगे कल सीख सीख लेगा, कोई मना नहीं कर सकता। पर हमें क्रियान्वयन के लिए एक मॉडिफिकेशन कर लेना चाहिए। मॉडिफिकेशन ये कर लेना चाहिए कि हमको एक एनालिसिस कर लेना चाहिए कि अब तक भारत में कितने लोग buddhist बने हैं। क्या सभी लोग buddhist बन जाएंगे तो समस्या हल हो जाएगी? क्या जिन जिन देश देशों में एक ही मजहब के, एक ही रिलीजन के लोग हैं, क्या उनकी समस्या सॉर्ट हो गई है? क्या आज के समय में हमारे पास इतना समय है कि हम आराम से बैठ के सबको buddhist बनाएं? सत्तर साल में अगर एक परसेंट से कम लोग buddhist बने हैं तो अगले सत्तर साल में कितने बनेंगे? हमको ये एनालिसिस करना चाहिए कि अभी हमको इकट्ठा होना इमरजेंसी पहले है या हमको buddhist बनाना है। तो हमारे जो लोग हैं, जब हम संघं नमामि कहते हैं और संघ के साथ नमस्कार कहते हैं या संघ के लिए नमस्ते कहते हैं या संघ को नमन करते हैं या संघ को झुक के हम सलाम करते हैं या संघ हमारे लिए सर्वोपरि ऐसा बोलते हैं, या हम ये कहते हैं कि हमको सबसे पहले जुड़ना है, सबसे पहले हम संघ की बात करना चाहते हैं। जो लोग buddhist हैं, जो लोग Ambedkarite हैं या जो लोग अलग-अलग मतों के हैं, वो अपने मतों को मानते रहें। संघ कभी किसी मत को मना नहीं करता, पर अभी सारे मतों को इकट्ठा होने की जरूरत है। तो सारे मत कैसे इकट्ठे होंगे? जो लोग हमारे जड़ हो गए हैं और जिनको लगता है कि उनका मत अच्छा है, जैसे वाल्मीकियों को लगता है कि वाल्मीकि मत अच्छा है, रविदासियों को लगता है कि रविदासी मत अच्छा है, बुद्धिस्टों को लगता है कि buddhist मत अच्छा है, जो buddhist नहीं है, रविदासी नहीं है, कुछ नहीं, उनको लगता है उनका मत अच्छा है, जो ओबीसी है उनको लगता है कि अलग मत अच्छा है। कुछ लोग ऐसे हैं जो बुद्ध को मानते हैं, डॉक्टर Ambedkar को नहीं मानते। कुछ लोग ऐसे हैं जो Ambedkar को मानते हैं, वाल्मीकि को मानते हैं पर बुद्ध को नहीं मानते। कुछ लोग ऐसे हैं जो रविदास को मानते हैं, Ambedkar को मानते हैं, बुद्ध को नहीं मानते। कुछ लोग ऐसे हैं जो बुद्ध को मानते हैं, Ambedkar को मानते हैं, किसी और को नहीं मानते। कुछ लोग ऐसे हैं जो ज्योतिबा फुले को मानते हैं, डॉक्टर Ambedkar को दूसरे नंबर पर मानते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो सतनामी को मानते हैं, वह बुद्ध को कम मानते हैं, डॉक्टर Ambedkar को कम मानते हैं। तो ये इतने सारे जो मत मतांतर हैं, उसको अगर संघ को समेटने हो तो कैसे समेटे? जो दूसरे लोग हैं, जो दूसरे वमन लोग हैं जिन्होंने संघ को चला रहे हैं और जो उनकी संख्या बड़ी कम है और जो इन मतों के विरुद्ध हैं, वो तो उनको इकट्ठा कर ले देते हैं, और जो इन मतों के साथ हैं और जो सारे समण हैं उनको ये कला नहीं आती कि इकट्ठे हो जाएं। तो ये जो जड़ता है और ये जो क्रियान्वयन में मॉडिफिकेशन नहीं है और जो इसको बदलना नहीं चाहते हैं, वो हमारे लिए परेशानी है। क्योंकि वो क्या करते हैं, वो अपने मत में इतने अंधे और भक्त बने हुए हैं, उनको इस बात को बार-बार बताते हैं कि भाई अभी इमरजेंसी है, अभी आपातकाल है, अभी हमको सिर्फ एक काम करना है, इकट्ठे होना है। हम किसी के मत को मना नहीं कर रहे, पर सबके मत को इकट्ठा करना है। तो आप बता दो आपके पास कोई प्लान हो तो। जब हम संघ को नमन करते हैं तो हम अपने भाइयों को नमन करते हैं, अपने सब लोगों को नमन करते हैं। पर कुछ लोगों ने जब ये समण संघ की बात चली तो खासतौर से बाम, bamcef के लोगों ने हमारा प्रचार करना शुरू किया कि हम तो यहाँ buddhist बना रहे हैं, buddhist बना रहे हैं। वो हमको बुद्ध तक सीमित करना चाहते हैं और हम पूरे देश में फैलना चाहते हैं, क्योंकि सारे लोग बुद्ध को नहीं मानते इस समय। बेशक सारे लोग buddhist हैं पर मानते नहीं हैं, और आप उनको इस शॉर्ट पीरियड में समझा नहीं सकते, क्योंकि एक आदमी जिसके दिमाग में पहले ही अपना मत भरा हुआ है, उसको मत को निकालने में आपकी पूरी जिंदगी चली जाएगी, तब जाके कहीं आपको सफलता मिलेगी, और इतना समय है नहीं। तो इसलिए ये जो संघ का जो कंसेप्ट है, जो संघ नमामि है, ये हमारे लिए सबसे बढ़िया गोल्डन है, ये डायमंड है। और इसके गोल्डन रूल में कहीं भी ऐसा नहीं है कि कोई आदमी जड़ हो जाए या कोई आदमी जड़ता से एक फिक्स हो जाए। इसमें बहुत फ्लेक्सिबल है, इसमें कोई झगड़े वाली कोई बात ही नहीं है, इसमें सिर्फ जुड़ने की बात की है, और जो जुड़ने के लिए चीजें खराब हैं उनको यहां से निकाल दिया गया है। तो ये जो विचार के क्रियान्वयन का जो मॉडिफिकेशन है, जो संखार है, ये हमको लगातार लगातार बढ़ाते रहना है। इसका इस्तेमाल बहुत सारे लोग हमारे विरुद्ध कर रहे हैं, और खास तौर से जिनको नेता बनना था समण संघ में आके, जिनकी हमने गलत बात नहीं सुनी या जिनकी संघ विरोधी बात नहीं सुनी या जिनकी व्यक्तिवादी बात नहीं सुनी, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने मुझको ये कहा कि पहले नंबर पर नेता आप हो और दूसरे नंबर पर नेता हम रहे।
तो मैंने उनसे ये कहा कि भाई ये बता दे कि मेरे को पहले नंबर पर नेता किसने बनाया, और जिसने मेरे को पहले नंबर पर नेता बनाया तो उसी से जाके पहले नंबर पर नेता बन जा। यहाँ तो हम अपना जीवन को घोल चुके हैं, हम समर्पण कर चुके हैं पूरा। यहाँ किसी भी हालत में व्यक्तिवाद को, नेतावाद को नहीं पनपने दिया जाएगा, जड़ से खत्म कर देंगे इसको। तो मैं भी अपने आप को पंद्रह मई को खत्म कर चुका हूं। अब मैं पूरी तरह से संघ के अधीन हूं। पर यह बात उनको समझ में नहीं आती जो व्यक्तिवादी लोग हैं, उनको लगता है कि मैं बोलता हूं तो मैं ही हूं। अरे भाई बोलना मेरा काम है, कितनी बार बताया कि इस काम को अब और भी करने लगे हैं। कटके सर मुझसे भी ज्यादा बेहतरीन बताते हैं, और भी लोग मुझसे भी ज्यादा बेहतर और अच्छा बताने वाले आ रहे हैं, लगातार आ रहे हैं। और अब मेरा काम धीरे धीरे हल्का हो चुका है, लगभग मेरा काम सारा पूरा हो चुका है, मुझे बोलने की आवश्यकता नहीं है। अब बोलने वाले बहुत लोग आ गए हैं और वो सब धीरे धीरे आपको दिखाई देंगे। मैं यहाँ से अगर चला भी जाता हूं तो अब संघ रुकने वाला नहीं है। इसलिए मैं मात्र एक व्यक्ति हूं जैसे बाकी व्यक्ति हैं, मैं यहाँ इस व्यक्तिपन से ज्यादा और कुछ हूं नहीं। ये बात अगर तुमको नहीं समझ में आती है तो भाई अपने कान खोल लो और इसको समझ लो, इसको देख लो। क्योंकि जो व्यक्ति मुझसे ये खुशामद करने आते हैं और जितने ये लोग जा रहे हैं या गए हैं वो सब मेरे पास आए और सबने कहा नेता आप रहोगे, दूसरे नंबर का हमें दे दो। अरे भाई यहाँ नेता नहीं बन सकता। ये सब मेरे को सर सर कह के चमचारी करने के लिए सारे आए, पर मैंने सबको कहा कि संघ सीखो, संघ सीखो, ये संगठनवाद नहीं है, पर नहीं समझ में आता। ये छोटी छोटी दिक्कतें हैं, इसलिए आप सब मजबूत बने रहना। बहुत सारे लोग हमारे जो खूब मेहनत कर रहे हैं, कल को उनके पास भी ऑफर आएंगे, भाई साहब पहले नंबर पे आप और दूसरे नंबर पे हमको रख लो, या कोई नंबरबाजी नहीं चलेगी और कभी नहीं चलेगी। जिसको नंबरबाजी चलनी है वो जाओ संगठन में, जिसको नंबरबाजी करनी है वो बना लो, जो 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 करना है। पर संघ तो ऐसे ही चलेगा जैसे पहले चलता था, और पूरे भरोसे और पूरी मेहनत के साथ और पूरी ईमानदारी के साथ चलेगा। जो व्यक्ति मेहनत करेगा उसका वैसा ही सत्कार होगा जैसे कटके सर का आज हुआ है। हम व्यक्ति का सत्कार नहीं कर रहे, पर काम का सत्कार होगा। काम को लोग चाहे देखेंगे, उसके काम के साथ उसका नाम चलेगा। नाम भी ज्यादा कोई अमर चीज नहीं है, यहाँ कोई नाम भी अमर नहीं, अमर नहीं रहते, पर ये संघ की तरफ से पुरस्कार है। संघ कुछ और नहीं दे सकता, मान सम्मान पूरा देगा, पर देगा उसे और बिना कहे देगा, बिना कहे। कटके सर ने कहा नहीं है कि भाई आप मेरा यहाँ पांच सौ लोगों के साथ में आके ऐसा करो, पर संघ की इच्छा है कि संघ को अपना जीवन देने वाले और काम करने वाले व्यक्ति का सत्कार करना चाहिए, उसका सम्मान करना चाहिए। तो संघ अपना ही तो सत्कार कर रहा है, संघ अपना ही स्वागत कर रहा है, संघ अपना ही मनोबल बढ़ा रहा है, क्योंकि कटके सर समण संघी है, कोई बाहर के व्यक्ति नहीं है। तो संघ संघ अपने लिए जब मनोबल बढ़ाता है तो वो अच्छी बात होती है, पर जब किसी व्यक्ति के लिए बढ़ाता है तो वो जहर होता है। इसलिए छोटी छोटी बात, छोटी छोटी बातों को ध्यान रखें। बहुत सारे लोग चुगलियां कर रहे हैं, कोई चुगली करता है तो आप सुनो मत, और अगर फिर भी वो चुगली करके जाता है तो उसको पोर्टल पे आगे उगल दो और उसके नाम के साथ उगल दो कि भाई ये व्यक्ति ने मेरे को फोन किया। आजकल फोनबाजी बहुत चल रही है। क्यों चल रही है? कई लोगों ने अपना मिशन बना लिया है कि समण संघ में हम किसी भी हालत में आगे नहीं बढ़ने देंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ से उन्होंने व्यक्तिवाद को बढ़ाना चाहा और व्यक्तिवाद यहाँ बढ़ने दिया नहीं, इसलिए वो यहाँ बहुत सारी बातें करते रहते हैं। वो बातें लगभग हम सारी खत्म कर चुके हैं, एक आध बात कोई रह गई है वो भी समय रहते रहते खत्म हो जाएगी। जैसे अगर मान लो दो चार व्यक्ति यहाँ ज्यादा काम करते हैं, उनके यहाँ चेहरे आते हैं, वो भी खत्म हो जाएंगे। थोड़ा पेशेंस रखो, थोड़ा पेशेंस रखो, जैसे ही लोग और पकते जाएंगे आगे बढ़ते जाएंगे, पकते जाएंगे आगे बढ़ते जाएंगे, सीखते जाएंगे, ये चेहरे ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक बाकी सब पर्दे के पीछे आ जाएंगे। इनको बोलने का शौक नहीं है, जिसको बोलने का शौक है वो यहाँ रुक नहीं सकता, यहाँ तो काम की ही बात चलेगी। इसलिए ये लगातार जो फ्लो है, क्योंकि आज का दिन बहुत बढ़िया है, हम 500 पे आए हैं और आप यकीन मानना कि हम 500 पे तब आए हैं जब हमको पीछे खींचने की हमारे ही संगी भाइयों ने, हमारे ही लोगों ने, जिनको नेता बनना था, उन्होंने पूरी ताकत लगा दी, जो व्यक्तिवादी थे पूरी ताकत लगा दी, फिर भी 500 से ऊपर चले गए। इसका मतलब लोगों की जुड़ने की और जोड़ने की क्षमता बहुत ज्यादा है। और अब हम एक सेना का रूप ले चुके हैं, जो सेना कमांड पे 500 इकट्ठे कर सकती है, वो 10,000 भी कर सकती है, वो 20,000 भी कर सकती है। मुझे वो दिन साफ दिखाई दे रहा है जब हम जुड़ेंगे और जीतेंगे। और जुड़ने से, जीतने से हमें दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती, क्योंकि यहाँ किसी भी समण संघी को कोई भी लालच नहीं दिया गया है। ना पद है, ना पोस्ट है, ना मंच है, ना माला है, ना पैसा है, ना पंजीकरण है, ना यहाँ संघवाद है, ना यहाँ जाति है, ना यहाँ चंदा है, यहाँ केवल समण है। उसके बाद भी अगर सब लोग जुड़ते हैं तो ये हमारी झील बताती है, ये हमारी इच्छा शक्ति बताती है कि अब हम बहुत जल्दी जुड़ने वाले हैं और जैसे जैसे हम जुड़ेंगे वैसे वैसे जीतेंगे। और संघ को नमस्कार और संघ को नमामि और संघ को नमस्ते और संघ हमारा सर्वोपरि है, संघ के लिए नमन है, संघं नमामि। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं।
कहीं भी चला सकते हैं, आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu, sādhu.